Hello everyone, आज हम बात करने वाले हैं isomerisms के बारे में, ठीक है? देखे, isomerisms क्या होता है? दो या दो से ज़्यादा compounds जिनका molecular formula same होता है, molecular weight भी same होता है, बट उनकी physical या chemical properties क्या होती है? अलग-अलग होती है, different होती है, ठीक है? molecular formula same होगा, और molecular mass भी same होगा, बट उनकी physical और chemical properties क्या होगे? different होगे, उनको हम बोलते हैं isomerse, ठीक है? और इस phenomenon को हम बोलते हैं isomerism, वो क्या कहलाएंगे? वो compounds एक दूसरे के isomerse कहलाएंगे, और इस phenomenon को हम बोलेंगे isomerse, अब दीखे, isomerism जो होता है, हमारे पास अलग-अलग तरग होता है, ठीक है ना, जो isomerse पे उसको हमने में डिवाइड किया हुआ है, दो पार्ट में ठीक है ना, structural isomerism और stereo isomerism में, अब यहाँ पे दीखे, जो structural isomerism में, यह further, पाँच पार्ट में डिवाइड है, ठीक है, chain isomers, position isomer, functional isomer, metamerism, और totomerism में, ठीक है, और यह जो stereo isomerism है, यह हमारा geometrical isomerism और optical isomer में, डिवाइड है, तो सबसे पहले हम structural isomerism के बारे हम पढ़ते हैं, देखे, ऐसे compounds हैं, जिनका molecular formula सेम होता है, लग-लग types के होते हैं, जैसे chain isomer, position, functional metamerism, भी totomerism, तो एके करके इनी के बारे में discussion करते हैं, ठीक है, जैसे हमारे पास यहाँ पर है chain isomerism, ठीक है, देखे, chain isomerism के होता है, chain isomerism के अखर बात करें, तो ऐसे compound, जिनका molecular formula सेम होता है, functional group भी उनमें सेम रहेंगे, functional group की position भी सेम रहेंगी, और multiple bond भी सेम रहेंगी, बट जो atoms का arrangement है, मतलब जो carbon की chain है, वो थोड़े different होगी, उसी को हम बोलता है chain isomer, मतलब functional group सेम रहेंगे, multiple bond सेम रहेंगे, जगह पे रहेंगी, उनकी position सेम होगी, बट यह जो carbon की position है, carbon की chain है, यह chain क्या होगी, different होगी, ठीक है, जैसे हैंगे हमें दे रहेंगे, compound having same molecular formula, same functional group, same position of functional group, और multiple bond, बट different arrangement of atoms, मतलब number of carbon change होती है, उनका arrangement क्या होगा, थोड़ा अलग होगा, जैसे हमेंगे, example दे रहेंगा है, C4H10, C4H10 को हम अगब लिखें, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, CS3, CS2, CS2, CS3, और हम इसको इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, CS3, bone, CH, bone, CS3, bone, CS3, तो यह, देखेंगे, इनका molecular mass क्या है, same है, molecular formula same है, दोनों का, ठीक है न, यहाँ पर functional group और multiple bone तो है नहीं, तो हम यही देखेंगे, बस, बट यहाँ पर carbon की जो arrangement है, वो क्या है, different है, तो यह एक दूसरे क्या कहलाएंगे, यह एक दूसरे के chain isomers कहलाएंगे, जैसे यहाँ पर देखें, C4H8 है, तो इसको अगर हम लिखेंगे, तो इस तरह लिख सकते हैं, CH3, bone, CH2, bone, CH, double bone, CH2, देखें, यहाँ पर chain है carbon की, और साथ-साथ multiple bone है, तो multiple bone की position कौन से number पर है, one number पर, one पर है ना multiple bone, तो आप हमें chain अलग बनानी है, बट multiple bone हमेशा first number कानी चीए, तो कौन सी chain बन सकती है, हमेश की यह वाली, CH3, bone, CH3, bone, CH3, double bone, CH2, देखें, यहाँ पर multiple bone की position वह ही है, one number, यहाँ पर करेंगा number 1, 2, 3, और यह methyl हो गया टूपे, तो यहाँ पर देखें, molecular formula सेम है, दोनों का C4, H1, ठीक है ना, multiple bone सेम है, यहाँ पर भी एक double bone है, यहाँ पर भी double bone है, multiple bone की position सेम है, ठीक है ना, बट carbon का जो arrangement है, वो थोड़ा अलग है, तो यह दुसरे क्या कहलाएंगे, यह एक दुसरे के chain isomers कहलाएंगे, और इसी फिनोमेना को बोलते है, chain isomerism, आयो पर आपको clear हो क्योंगा, जैसे यहाँ पर C5H10, तो इसके arrangement दिखा दिया हमने इस तरह से, अब देखेंगे हैं पर functional group वाला है, जैसे हमारे पास है C4H9OH, इसके हमें chain isomers बनाने हैं, तो functional group सेम रहना चीए, OH रहना चीए, तो इसके isomers हमने बना है, CH3, CH2, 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 CH2 OH, ठीक है, देखें, फॉर्मला देखें, चार कार्बन है, नो हाइड्रोजन है, ठीक है न, 3 प्लस 25, 7 और 29, और यह OH आ गया, ठीक है न, अब हमें OH कौन से नंबर पर है, फर्स्ट नंबर पर है न, यहाँ से numbering करेंगे तो फर्स्ट नंबर पर है, तो अब हमें इसका एक और आइसोमर बनाना है, जिसमें OH फर्स्ट नंबर पर ही रहना चाहिए, बट कार्बन की चेन का अर्रेंजमेंट थोड़ा अलग हो, तो हमने इस तरह से बना दिया, CH3, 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 CH2, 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 देखें, यहाँ पर जो फंक्शनल ग्रूप है, वो फर्स्ट पोजिशन पर ही है, बट यहाँ पर कार्बन की चेन का जो अर्रेंजमेंट है, वो थोड़ा अलग है, तो यह दोन एक दूसरे क्या कहलाएंगे, चेन आइसोमर कहलाएंगे, तो हमें सिर्फ इतना धिहान रखनाएंगे, अगर हमें चेन आइसोमर बनाने हैं, तो हमें minimum 4 कार्बन की requirement होती है, ठीक है न, अगर 3 कार्बन के हम चेन आइसोमर बनाते हैं, जैसे C3, H8 है, इसके अगर हम चेन आइसोमर बनाएंगे, तो पहला तो यह बन जाएगा CH3, CH2 और यह CH3 बट अगर next हम बनाना चाहे तो इस तरह सी बनाएगे CH2, CH3 तो यह भी तो एक straight chain होगी कि कहना यह भी एक simple chain है तीन carbon की और यह भी होगी तो इनके नाम तो एक है ना तो यह isomers नहीं कहलाएगे तो इसका मदलब यह है कि Chain isomers अगर हमें बनाने है तो हमें minimum कितने carbon की requirement होती है 4 carbon की तो हमें ध्यान रखना है कि हमें यहाँ पर minimum 4 carbon की requirement होती है क्लि findings ना चलिए अब भात करते हैं position isomers की ठीक है देखे position isomers की अगर हम बात करें position isomers की से तो position isomers क्या होते हैं तो ऐसे compounds जिनका molecular formula same होता है ठीक है ना molecular mass same होता है functional group same होते है multiple bond same होती है carbon भी same होते है बट जो functional group है जो substituent है और जो multiple bond है उनकी position क्या होनी चीए अलग होनी चीए तो इसलिए position इनकी अलग होती है इसको position isomers बोलते है यहाँ पे chain अलग बना नहीं थी न position same थी functional group same था multiple bond same थी बट chain अलग बन नहीं थी तो उसे chain isomers बोलेंगे यहाँ पे हमें सब चीए सेम रहेगा बट functional group, substituent और multiple bond की position अलग हो जाएगी तो इसको हम position isomers बोलेंगे क्या बोलेंगे? position isomers देखिए example जैसे हमारे यहाँ पे है CH3, CH2, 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 CL तो यहाँ पे चार कारबन की chain है और CL जुड़ा हो है तो chain same रहेगी chain में कोई फरक नहीं पड़ेगा ठीक है chain simple रहेगी बट यहाँ पे जो substituentase की position क्या थी? one position थी first पे थाना है तो इसकी position change कर दो इसे second पे कर दिया ठीक है तो यह हो गया हमारा position isomers जैसे हैं यहाँ पे हमें दे रहा है CH3, CH2, CH2 OH तो यहाँ पे जो यह functional group है alcohol यह first number पे है ना इसको हमने हटा के second number पे रख दिया तो functional group की position change कर दी तो यह हो गया position isomers इस तरह सम कर सकते हैं जैसे हमारे पास अगला है CH3 bone CH2, bone CH, double bone CH2 ठीक है यहाँ पे क्या हो रहा है दिखिए यहाँ पे जो multiple bond है यह first position पे है यह first position पे ना है यहाँ पे multiple bond तो इसको हमने हैं से अटा के second position पे कर दिया change सेम रहेगी जो multiple bond है उसकी position क्या होगी change होगी पहले carbon number 1 पे थी अब carbon number 2 पे आगी अगर इधर से करेंगे तो भी 2 पे है और इधर से numbering करते हैं तो भी 2 पे है तो यह कहलाएंगे एक दूसरे के position isomers ठीक है तो आई होब आपको यह समझ में आगी होगा chain isomers क्या होता है और position isomers क्या होता है ठीक है चलिए अब बात करते हैं functional isomers की ठीक है functional isomers की बात करने से पहले एक बार हम जो position isomers में है उसे aromatic compound में भी देखेंगे ठीक है जैसे यह भी कुछ example है हमारे पास position isomers की example है यहाँ पे जो NO2 group है वो कौन से नमबर पर है वन नमबर पर हमने इसको change कर दिया second नमबर पर यह भी एक दूसरे क्या कहलेंगे position isomers चैन तो same है नहाँ पर भी देखो chain same है पर यह जो multiple bond है double bond है इसकी position क्या होगी अलग होगी ठीक है यहाँ पर भी position लग होगी तो एक दूसरे क्या कहलेंगे position isomers कहलेंगे और इस phenomenon को बोलते है position isomers अब हम यह चेक करेंगे कि जो position isomers होता है वो aromatic compounds में कैसे होता है आगे चलके हम बात करने वाले aromatic compounds क्या होते हैं कैसे पता करते हैं कि कोई compound aromatic होगा या नहीं होगा क्या conditions होती है उसके लिए तो ध्यान देना कि जैसे कोई monosubstituted benzene ring है मतलब एक ऐसी benzene ring जिस पर सिर्फ एक ही substituent है तो वो position isomers नहीं देगा ठीक है ना क्यों नहीं देगा वो भी देख लेते हैं जिसे हमारे पास यह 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 बेंजेन रिंग है फिनोल है यहां पर सिर्फ एक तो भी यह सेम रहेगा यह फेनोल है तो कोई फरक न पड़ेगा तो mono-substituted benzene ring जो होती है वो position isomer show नहीं करती है लेकिन जो die-substituted मतलब ऐसी benzene ring जिस पर दो substituent होते हैं ठीक है ना चाहे functional group भी हो सकता है उसको हम बोलते हैं वो जो है wali ring die-substituted benzene ring जो होती है position isomer जिसो करती है और कुछ-किस position पर show करेगी ortho-meta-pera ठीक है अब यह ortho-meta-pera क्या होता है चलिए देख लेते हैं इसी को जैसे यहाँ पर हमारे पास एक benzene ring है यह हो गया हमारे पास OH इसी को हम एक और बार बना रहेते हैं यहाँ पर OH इस circle का मतलब होता है resonance show करता है तो double bone दिखा दीची यह फिर circle दिखा दीची यह हो गया OH दिखिए एक-एक सब्स्ट्ट्ट्ट तो इस तरह आ गया अब हम यहाँ पर क्या करेंगे जो सब्स्ट्ट्ट्ट्ट के बगद वाली position होती है इसको हम बोलते है ortho position जैसे हमने यह बनाया यह हो गया हमारा OH यह वाली position जो होती है इसको बोलते है ortho position कौनसी position ortho और इस वाली position को हम बोलते है meta position और इस वाली position को हम बोलते है para position तो हमें इस तरह से धिहान रखना है O, M, P किस तरह से धिहान रखना है O, M, P जैसे यहाँ पे substituent है ठीक है ना functional group है यह alcohol तो इसके बगल वाली position क्या हो जाएगी ortho इसके बगल वाली हो जाएगी meta और इसके बगल वाली हो जाएगी para ठीक है इधर वाली क्या है यह ortho यह meta और यह para ठीक है इस तरह से हमें ध्यान रखना है OMP यह word यहाँ रखना है OMP तो इस तरह से हम भूलेंगे नहीं जैसे यहाँ पे OH है ठीक है ना तो यहाँ पे isomanism कैसे होगा देखिए यहाँ पे isomanism कैसे होगा जो एक और substituent है वो शायद ortho पर आए ठीक है या फिर para पर आए या फिर meta पर आए तो यह अलग-अलग position isomer इसके अलग-अलग हो जाएगा ठीक है ना फिनोल में हमने कलोरीन को एक बार ortho पर जोड़ा एक बार meta पर जोड़ा और एक बार हमने इसको para-pad किया है ठीक है तो इसकी इनका नाम हो जाएगा 12 position इसको बोलते है 13 position और इसको बोलेंगे 1234 तो 14 position ठीक है ना या फिर simple बोल सकते है ortho position, meta position और ये para position ठीक है जैसे यहाँ पर हमने CL जोड़ा यहाँ पर हमने CS3 जोड़ा next example में तो इसका नाम होता है ortho krisol क्या होता है ortho krisol इसका नाम हो जाएगा meta krisol क्योंकि ये krisol है और meta पर है ना CS3 को रूप तो meta krisol और ये हो जाएगा para krisol ठीक है तो इस तरह से हम position isomer को बढ़ते हैं तो अब हम बढ़ते हैं अपने next isomeris की तरफ जिस हम बोलते है functional isomeris ठीक है देखिए functional isomeris क्या होता है molecular formula same रहेगा carbon की chain सेम रहेगी बट यहाँ पर यहाँ पर जो होगा functional group जो होगा वो अलग-अलग रहेगे ठीक है molecular formula same रहेगा बट functional group क्या रहेगे अलग- यहाँ पर example देख लेते हैं, जैसे हमारे पास है, एक compound यह CH3, CH2, ठीक है न, और यह हो गया OH, यहाँ पर कौन सा functional group है, alcohol, ठीक है न, alcohol functional group है इसको क्या बोलेंगे, ethanol बोलेंगे, यह ethane और यह alcohol, ethanol, तो हमें इसका functional isomer अगर बनाना है, तो दो carbon की chain में यह functional group को change करना है, ठीक है न तो यह भी क्या है हमारे पास, इस तरह से नहीं लिख सकते हैं, इसको इस तरह लिख सकते हैं, CS3, ठीक है न, और यह bond O, bond CS3, तो देखिए, दो carbon है, ठीक है न, 6 hydrogen है, और 1 oxygen है, ठीक है न, यहाँ पर double bond नहीं लगा सकते हैं, तो CS3, O, CS3, तो formula तो हमारे पास वह है न, कि C2, H6O, देखिए, यह भी formula वही है, यह भी formula वही है, molecular mass same है, ठीक है न, molecular formula same है, बट यहाँ पर क्या है, functional group अलगा अलगे, तो यह दोन एक दुसरे क्या कहलाएंगे, functional isomers कहलाएंगे, और होप आपको समझना आगी होगा, जैसे हमारे पास यह compound है, CH3, bond CH2, ठीक है, bond C double bond O, bond OH, तो यह हमारे पास क्या है, acid है, ठीक है न, इसी का अगर हमें functional isomers बनाना है, कितने carbon यूज हो रहे हैं, यहाँ पर 1, 2, 3, 3 carbon, तो हमें भी होँआपे 3 carbon यूज करना है, बट functional group क्या होना चाहिए, अलग होना चाहिए, ठीक है, तो इसी का अगर हमें बनाना है, तो हम इस तर functional group क्या होना चाहिए, अलग होना चाहिए, ठीक है, तो एक बड़ जड़ा और देख लेते हैं, एकजमपल और देख लेते हैं, ठीक है, यह है, CS3, bone CS2, bone C double bond, और bond है, यह हमारा क्या तयार हुआ, यह हमारा LDHYD तयार हुआ हुआ, क्या तयार हुआ हुआ, LDHYD, अब हमें इसका functional आईसोमर बनाना है carbon से हमें उने चीए तीन बड़ functional group चेंज करना है तो इसका हम बना देंगे इस तरह से CS3, C double bond or bond CS3 ठीक है न देखिए यहाँ पर भी तीन carbon है यहाँ पर भी तीन carbon है, 6 hydrogen है, यहाँ पर भी 6 hydrogen है, एक oxygen है और double bond है तो यह हमारा aldehyde हुआ और यह हमारा आगया ketone, ठीक है, यह हमारा क्या आगया ketone, तो यह एक दूसरे क्या कहलाएंगे functional isomers कहलाएंगे आईप आपको समझ में आगया होगा, molecular formula same रहेगा, बट हमें functional group अलग बना देना है, ठीक है न, functional group ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हमने बात की chain isomers की, position isomers की and functional isomers की, next वीडियो में हम बात करेंगे metamerism and totomerism की, ठीक है तो अगर आपको यह आज की वीडियो पसंद है तो please channel को subscribe कर दें, ठीक है, वीडियो पसंद दें like करें